खुशंगाबाद जिले के सिबनी मालवा में गुरुवार को कांग्रेजियों द्वारापूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांदी की 29 वी पुन्यतिती शधापूर्वक मनाई गई इस दोरान उन्होंने उनकी प्रतिमा पर माल्यारपन करते हुए उनके द्वारा बताए गए रास्तों पर चलने का संकल्प लिया गया गुरुवार को ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष सुशील खत्री के नेत्रित्व में पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांदी की पुन्यतिती पर श्रधा सुमन अर्पित किये वही ब्रजमोहन रगुवन्शी ने बताया कि पार्टी के सभी पुराने सिध्धान्तों को भी सेनेटराइस करने का समय आ गया है अगर हमें पार्टी को आगे बढ़ाना है तो सभी को मिलकर प्रयास करना होगा लोगडाउन के नियमों का पालन करते हुए बेहत साथगी के साथ स्वराजीव गांदी की प्रतिमा पर माल्यार पन किया गया वही कॉंग्रेस पदाधिकारी विकास पार्थक ने कहा कि आधुनिक भारत और भारत में सूचना क्रांती के जन्दाता राजीव गांदी की विकेंड़ी करन और सूचना प्रोध्योगी की जैसी दूरदर्शी सोच और दिशा पर आज भी भारत निर्भर है कंप्यूटर क्रांती से लेकर पंचायती राज और राजनीती में युवा भागीदारी के लिए मद्दान की उम्रथारा वर्ष जैसे दूर दर्शी निर्नियों के लिए राजीव गांदी को सदैव याद किया जाता रहेगा इस मौके पर कांग्रेजियों ध्वारा कोरोना योधाओं का पुश्पवर्षा कर सम्मान भी किया गया पार्टी को सेनिटाइज के आपस में सदभाव ना बनाएं लगातार हार की हम समिक्षा करें बीस बरसों से चूनी में हमें एंट्री निकर पार किया बजहेए भरिये हम सब इसको विचार करें ।कारिकर्ता को पूर्जय पूर्जय को महत्त प्रूच को करें पब्लिक को सम्बान करें के इसे जुड़ें इसको संकलप के रूप में लें कि हम कि हा प्षैलो है भर以 हम अपनी स्विक्सा करें आज राजीव जी की 29 पुणति थी को इंदरा गांधी साहता के अंदर के बेना तले हमने आज मनाया और इसमें हम आज सभी जो कोरोना योद्धा लोग काम कर रहा है विगत कई सालों से कई दिनों से उनका हम संबान करेंगे और उन्हें पहुझन के बेकट बेकट रहेंगे आज हम अपने पूर प्रधान मंत्री जी को बहुत साधत से याद करते हैं और उन्हेंने देश के लिए अपने प्राणा दे नचावर किये हैं और देश को नई देशा, नई उर्जा और नई तकनीक दी है इसलिए हम उनको नई तकनीक और नई उर्जा के रूप में संचारित हमारा देश रहे हमेशा इससे याद करते हैं देश के पूर प्रधान मंत्री जब इंद्रा गांधी प्रधान मंत्री थी उस समय उनके ही बाड़ी गाड़ों के द्वारा आतंगबादी गतिवी दिवां को लेकर स्रीमती इंद्रा गांधी पर कसीना चाती गोलियों से छलनी कर दी गई थी और देश में ऐसे दंगे भड़क उठे थे जिसके कारण पूरे देश में दंगे भड़के उसी समय हमारे सबसे युवा उनके पुत्र राजीव गांधी ने प्रधान मंत्री पत्की सपद ली और लोकसवा के चुनाव के पस्चात पूर्ण बहुमत से देश में जब कांग्रेस की सरकार आई तो राजीव जी प्रधान मंत्री बने और सबसे कम उमर के युवा प्रधान मंत्री इस देश के भारत रत्न राजीव गांधी रहे राजीव गांधी का नाम राजीव रत्न गांधी भी कहा जाता है उन्होंने इस देश को हमेशा बिभिन जाती धर्मों के इस देश में सभी धर्मों का सम्मान किया, सभी धर्मों का आधर किया सभी जातियों को एक साथ एक अखंड भारत की कलपना की और संचार करांथी के रूप में संचार करांथी के बजनक कहलाते थे उन्होंने संचार करांथी सुरू की राजीब गांधी ही ऐसे नेता थे जिन्होंने पंजाब में राजीब लोंगोबाल समझोता कराया और आतंगवाद को समात्त किया उन्होंने इस देश की युवा पीड़ी को आगे बढ़ाने के लिए 18 वर्स के युवाओं को मता अधिकार का अधिकार दिलाया देश में पंचाती राज वैवस्था लागू की हम आज इस पुन्नत थी के आउसर पर उनकी दिखाए हुए मारको पर आगे चलने का संकल्ब लेते हैं और इस महामारी में के कारण जो इस देश पर संकट आया है कांग्रेश उसे हर चांड पर सेवा और करने का संकल्ब लेती है कांग्रेश बुर्ट लेते हैं